आप अमेज़न वर्षावन के बारे में कितना जानते हैं? सच तो यह है कि भले ही यह पूरी मानवता के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन 55 मिलियन साल पहले बनी इस प्राचीन जगह के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में एक बात जो आपको जाननी चाहिए वो यह है कि आपको वहाँ बहुत सी बड़ी चीज़ें मिल सकती हैं। पहले गोलियत पक्षी भक्षक और अब विक्टोरिया अमेजोनिया। ये पानी के लिली इतने बड़े और मजबूत हैं कि वे न केवल एक बच्चे का वजन पकड़ सकते हैं, जिसे आप फोटो में देख रहे हैं, बल्कि एक बड़े इंसान का भी। यूनाइटेड किंगडम की महारानी विक्टोरिया के नाम पर रखा गया यह पौधा तीन मीटर व्यास तक पहुंच सकता है और आश्चर्यजनक रूप से सुंदर दिखता है। लेकिन अगर आप इस पर कदम रखने का फैसला करते हैं तो सावधान रहें। इसकी पत्तियों में कांटे होते हैं जो इस अनोखे फूल को शिकारियों से बचाते हैं। वॉकिंग पाम, एक ऐसा पेड़ जो सचमुच चल सकता है। यदि आपने टॉल्किन के लॉर्ड ऑफ the rings त्रयी को देखा है तो आपको निश्चित रूप से एंट्स नामक विशाल वृक्ष जैसे जीव याद होंगे। क्या लगता है वे गैंडाल्फ से ज्यादा असली हैं? हालांकि वे बिल्कुल वैसा नहीं दिखते और अभिनय करते हैं जैसा कि फिल्म में दिखाया गया था, वे चल सकते हैं। इनकी गति की गति बहुत धीमी होती है क्योंकि ये पेड़ नई जड़ों के सूर्य के प्रकाश की ओर बढ़ने और पुरानी जड़ों की जगह लेने के कारण चलते हैं। कल्पना कीजिए कि उन्हें एक मीटर चलने में कितना समय लगता है। इन पेड़ों को वॉकिंग पाम्स या कैशपोना के नाम से जाना जाता है। यदि आप उन्हें जंगल में देखते हैं तो कृपया तब तक प्रतीक्षा न करें जब तक कि आप उन्हें हिलते हुए न देखें। बुलेट चींटी आप मिलना नहीं चाहते। एक चींटी है जिससे आप मिलना नहीं चाहते और वो अमेज़न वर्षावन में रहती है। फिर से, यह दुनिया की सबसे बड़ी चींटी है और अधिकांश अन्य चींटियों के विपरीत यह अकेली है। चींटी के नाम की उत्पत्ति के संबंध में कोई निश्चितता नहीं है। एक सिद्धांत कहता है कि इसे बुलेट चींटी नाम दिया गया था क्योंकि इसके काटने से होने वाले दर्द की तुलना बुलेट शॉट के दर्द से की जा सकती है और दूसरी यह कि चींटी एक गोली के आकार की होती है। मेरी राय में पूर्व कारण अधिक पर्याप्त लगता है क्योंकि इस चींटी के काटने से दर्द 24 घंटे तक रहता है और इन सभी घंटों के दौरान उतना ही तीव्र होता है। Pestalotiopsis microspora, plastic eating fungus. Pestalotiopsis microspora एक अत्यंत महत्वपूर्ण कवक है क्योंकि यह वैश्विक प्लास्टिक प्रदूषण समस्या को हल करने में हमारी मदद कर सकता है। यह ये यूनिवर्सिटी की एक छात्रा प्रिया आनंद ने अमेजन रेन फॉरेस्ट में पाया था। उसने लगभग 60 नमूनों की जांच की और उनमें से एक विशेष रूप से महत्वपूर्ण था क्योंकि यह बढ़ सकता था और बिना ऑक्सीजन के जीवित रह सकता था। यह इस कवक को महासागरों और ऑक्सीजन से रहित अन्य स्थानों में प्लास्टिक को खत्म करने में एक शक्तिशाली उपकरण बनाता है। अनुसंधान प्रारंभिक चरण में है, लेकिन वैज्ञानिकों को उम्मीद है कि यह कवक मानवता की सबसे बड़ी पर्यावरणीय समस्याओं में से एक का समाधान प्रदान कर सकता है।